अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो? दुआ करता हूँ आप सारे अच्छे से रहें, खुश रहें। ये फ़ोन है एम आई का। आपके पास कोई भी फ़ोन हो, पोको का या एम आई का, ठीक है, जो आजकल चल रहा है ना एंड्रॉयड और M I U I twelve point five, उसको F R P bypass हम कैसे करेंगे, अच्छे से देख लेना वीडियो को, ठीक है। ये देख लीजिए गूगल अकाउंट लगा है। अब मैं इसको यहाँ पे जाऊँगा ऐड नेटवर्क पे, यहाँ पे कुछ भी टाइप कर लो आप, उसके बाद सिलेक्ट ऑल, उसके बाद एरो पे क्लिक करना है। जीमेल जो है ना ये दबा के रखना है, ये दबा के रखो। उसके बाद हमने कहाँ पे जाना है, यहाँ पे नोटिफिकेशन पे जाना है, ठीक है। ये आ गया। अब यहाँ पे क्या करना है, लास्ट पे जाना है। अब थ्री डॉट है ना ऊपर, उस पर क्लिक कर लो, हेल्प एंड फीडबैक। यहाँ पे हमने सर्च क्या करना है, डिलीट। यहाँ पे लिख लो आप डिलीट, ये आ गया डिलीट और डिसेबल। यहाँ पे पहले नंबर पे देखो डिलीट ऐप्स, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे हमने डिसेबल करना है एंड्रॉयड सेटअप, ठीक है। आप देख लेना, आप अच्छे से बता दूंगा मैं आपको। गूगल प्ले सर्विस सबसे पहले यहाँ पे दिखा दूंगा मैं एंड्रॉयड क्या है, ठीक है। M I U I Redmi Note nine है। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, इसमें जाना है, ये ऑन करना है, ठीक है। ये ऑन किया, ओके करना है। अब बैक चले जाओ, ठीक है। चलो जी, अब यहाँ पे वही ऐप हमने डिसेबल करनी है, शो सिस्टम ऐप कर लो पहले। उसके बाद यहाँ पे ये एंड्रॉयड सेटअप आ गया, इसको हमने डिसेबल करना है। अब ये डिसेबल में स्प्लिट आ गया, क्लियर डेटा करते पहले, डिसेबल होता ही नहीं है। ये वाला करते हैं डिसेबल, उसके बाद ये वाला भी होगा ही नहीं। गूगल प्ले सर्विस वो भी हमने डिसेबल करना है, ठीक है। ये आ गया, इसको भी हमने डिसेबल करना है।
बस इतना सा काम था। मैं कुछ और ढूंढ रहा था पर यहाँ पे मिल ही नहीं रहा। गूगल प्ले सर्विस की तरह एक ऐप होती है, वो किसी किसी में आती है, किसी में नहीं आती है, वो भी डिसेबल करनी होती है। ऐसे तो ये रेडमी नोट 9 एक ही क्लिक से हो जाना था, पर मैंने सोचा ऐसे ही कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट है। जब ये यहाँ पे हो जाएगा उसके बाद हमने इस पर क्लिक करना है, गूगल पे क्लिक करना है एक दो बार, उसके बाद खुद ब खुद आ जाएगा सेटिंग। सेटिंग पे क्लिक कर लो, यहाँ पे हमने इनेबल करना है इसको, play service, Google play service को। ठीक है, डिसेबल था ना, तो इसको हमने इनेबल करना है। बस क्लियर डेटा करता हूँ, फिर बैक चले जाओ, कोई मसला नहीं, हो गया। Frp Bypass हो गया, देख लो आप। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल इजी है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, कमेंट, शेयर, अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना। ओके दोस्तों, लव you, अल्लाह हाफिज़।